Good morning dear students. इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी इंग्लिश रीडर में लेसन फोर जो पोएम है उसको रीड करेंगे, उसका अर्थ समझेंगे, वर्ड मीनिंग लर्न करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पोएम को रीड करते हैं, किताब खोल के सारे स्टूडेंट सामने रखेंगे। देखिए, from the passing through the woods, passing मतलब गुजरना, थ्रो मतलब से हो करके, वुड्स मतलब जंगल, मतलब जंगल से होकर गुजरना या जाना, यही मतलब क्या है, टाइटल है किसकी, पोएम की। देखिए, वुड्स मतलब जंगल अगर हम कह सकते हैं तो आर्चर्ड मतलब बगीचा भी कह सकते हैं, गार्डन भी कह सकते हैं, ठीक। बस डिफरेंस थोड़ा सा <coughs> होता है। अब हम लोग थोड़ा सा पोएम के बारे में रीड करते हैं। They shut the roads through the woods. 70 years ago, weather and rain have undone it again, and now you would never know there was once a road through the woods. Before they planted the trees, it is underneath the coppice and heath and thin anemones. Anemones only the keeper sees that where the ring dove broods and the badgers roll at easy. There was once a road through the woods. Yes, if you enter the woods of a summer evening late, when the night air cools on the trots ringed pools where the otter wrestles his mate, they fear not men in the woods, because they see so few. You will hear the beat of a horse feet and the swish of a skirt in the dew steady containing through the mist solitudes, as though they perfectly knew the old lost road through the woods, but there is no road through the woods. Rudyard Kipling इसके क्या है, पोएट हैं, ठीक है। तो अब इसमें देखिए वर्ड मीनिंग आपका दिया गया है, वर्ड मीनिंग जिसको आपको नोट करना है, जैसे वेदर मौसम, कॉपियस लिखा है, स्थूल वन जिसको कहते हैं जंगल कह सकते हैं, हैथ झाड़ियों से भरा हुआ, तो अब कॉपियस जैसे लिखा गया ना, कॉपियस वुड्स का सिनोनिम भी हो सकता है। हैथ्स मतलब क्या लिखा है, झाड़ियों से भरा हुआ अखंड जिसको कहते हैं। एनिमल्स मतलब छोटे तारे के आकार के फूल, मतलब ये फूल कहा जाता है इसे। ब्रूट्स मतलब अंड समूह, मतलब अंडों का जो समूह होता है उसे ब्रूट्स कहते हैं। अब वेजर लिखा है, बिज्जू एक जानवर का नाम लिखा है। बेजर क्या है, एक जानवर है, एनिमल है। इसके बाद सॉलिट्यूड, अकेलापन। क्लियर? तो वर्ड मीनिंग आपको नोट करना है, पोएम लर्न करना है। तो थोड़ा सा हम लोग पोएम के किसको समझ लेते हैं, अर्थ को समझ लेते हैं। What is the meaning, जैसे आपको अर्थ बताया गया, from the passing through the woods, जंगल से गुजरना। दे शट द रोड्स, वे रास्ते को क्या कर देते हैं, बंद कर दिए। थ्रू द वुड्स मतलब जो जंगल से जाने वाला था। सेवेंटी ईयर्स एगो, सत्तर साल पहले, सत्तर साल पहले रास्ता बंद कर दिया गया, जहाँ से होकर के लोग क्या करते थे, जाते थे। वेदर एंड रेन, बारिश और मौसम। हैव अनडन इट अगेन, ने इसे पुनः मतलब क्या कर दिया, अनडन कर दिया, खोल दिया। And now you would never know, लेकिन अब आप कभी नहीं जानते। There was once a road through the woods, कि मतलब इस जंगल से होकर के कभी कोई रास्ता था। Before they planted the tree, इसके पहले कि जब वह पेड़ को क्या किए थे, लगाए थे। It is underneath the coppice and heath, it is underneath, ये उसके नीचे था। किसके, कॉपियस, कॉपियस मतलब स्थूल जंगल। एंड हैथ, एंड हैथ मतलब झाड़ियों से जो भरा हुआ था। एंड द थिन एनिमल्स, और वहाँ पर छोटे छोटे क्या थे, फूल थे। और फूल किसके समान थे, तारों के समान थे। ओनली द कीपर सीज, लेकिन उसे केवल कौन देख सकता था, जो उसका रखवाला था। That where the rings the broods, जहाँ पर कि डव मतलब फाख्ता पक्षी, रिंग मतलब अपने घोंसले में, ब्रूट्स मतलब क्या देती है, अपने अंडे देती है। And the buzzards roll at easy, और वहीं पर मतलब एक बजर मतलब बताया गया कि एक बिज्जू एक मतलब छोटा सा जानवर है जो वहाँ पर क्या करता है, घूमता है। रोल्स एट इजी, आसानी से। There was once a road through the woods, और उस जंगल से होकर के जाने का कभी क्या था, रास्ता था।
As if you enter the woods, yes हाँ, यदि आप उस जंगल में क्या करते हैं, प्रवेश करते हैं, of a summer evening late, देर रात गर्मी के महीने में, when the night air cools, जब सर्दी की जो हवा होती है, रात्र की सर्द हवा मतलब ठंडी हवा, on the drought ringed pools, जो कहाँ से आती है, जो वहाँ पर तालाब है उससे बह करके आती है, where the others vessels vessels his mate, जहाँ पर कि अन्य क्या होते हैं, वेसल्स मतलब मिलते हैं, ध्वनियाँ कह सकते हैं। They fear not men in the woods, और वह वहाँ मतलब कहाँ पर, जंगल में आदमियों से नहीं डरते, because they see so few, क्योंकि वह वहाँ पर बहुत कम मतलब ना के बराबर दिखते हैं। You will hear the beat of a horse feet, आप सुन सकते हो वहाँ पर घोड़े के पैर की क्या आवाज़। And the swish of a skirt in a dew, swish of a skirt in a dew, और जो ओस पड़ी होती है उसकी मतलब जो खुशबू है कह सकते हैं उसको ले, steadily containing the through the misty solitude, misty solitude जो वहाँ का अकेलापन है, as though they perfectly knew, जैसे कि वह पूरी तरह से जानते हैं, the old lost road through the woods, वह पुरानी खोई हुई सड़क जो कहाँ से होकर के, जंगल से होकर के थी, but there is no road through the woods, लेकिन अब इस जंगल से होकर के कोई रास्ता नहीं है। ओके, तो आप लोग देखिए बेसिकली क्लास एट तक के स्टूडेंट को केवल पोएम को लर्न करना रहता है, चूँकि इसका एक्सप्लेनेशन है नहीं, तो आप लोग इसको एट लाइन लर्न कर लीजिएगा, इसका वर्ड मीनिंग नोट कर लीजिएगा। अब पोएम को बार बार क्या करिए, इन अ टोन में पढ़ा करिए, ठीक है। Okay, thank you for this class.